तो आज संड़े और तारीक है आज तीन और पिछले कल से लगातार बारिश लगी हुए और अभी भी बारिश लगी हुए मैं आई थी अपने काउशेल्ड में पुस्मों का काम करने के लिए तो अपने ब्लॉग की शुरुवाति भी कर देती हूं क्योंकि दो तिन दिनों से आपके साथ कोई भी ब्लॉग शेयर नहीं कर रखा है और थोड़ा सा मैं आपको बैक क्यामरे से भी दिखाऊंगी और यह हमारे मंदिर का रंग प्रेंटम होकर तयार हो गया है और शिवरात्री आठ तारीक है आज तीन भारिक है और हो सकेगा तो स लगतार बारिश लोग लगी यह दो दिन ओगे पूरे और आज भी पूरा देन बताई हुए पर पता नहीं पूरा देन रहे की कि नहीं रहे है और लाइट भी नहीं है लाइट थोड़ी देर के रिए आधा फेस आता है और फिर चली जाती है तो आज कपड़े की दुलाई ठीक हो जाएगा और लाइट मतलब फूल लाइट आ जाएगे ना तब मैं दोई दूंगी कपड़े की तो मैं करी दूंगी आज दूलाई कुछ नहीं कुछ कर देंगे बास लाइट आनी चीए तो थोड़ा सा बैकेमरे से दिखाती हूं और ना फॉन पर पानी भी बढ़ आप देखी रहें तो थोड़ा से बढ़ देती हूं चलते चलते तो बारिस बढ़ गी है और मैं जारी अपने काउसेड में आज लाइट तो है दी अमने पश्मों का काम कर दिया है और पूरा काउसेड अपना शाप कर दिया है शुबा शुबा अब टाइम में आठ नी हमारे ध cancer बिया एं और जृवह संधा ताज-वाय दाज लाते ना खासने से वह मारा कतम हो गया क्योकि दो तीनों से धासालाई ह्लियो अ और ऐसे भी मौसों खराब जला वह था तो इस तरफ है अमारी तूड़ी तो तूड़ी भी अमारी धीरे-धीरे कम होती जा रही है क्योंकि हम गहों की तूड़ी ना इसको देते हैं भीगो कर पहले इसको आदा गंटा भीगो देते हैं और बड़े आराम से खा लेते हैं और कि जो हमारा घास है स्टोर वो है उपर तो जो भी दो पहर का घास देना होगा वह हम उपर से लाएंगे घास की गड़ी नीचे और अभी दस-ग्यारबे तक घास पशों के लिए दे ही दिया है अब चलते हैं अपने कीचन में क्यूंकि अभी चाय ग्रेवनाई अभी डूद्ध निकालने वाला पॉस्व तब बीचल देखना बटता है और अगर सुबह पूबह लिए जाना तब बीचल दिखना कटता है इसे दो फ्म दिनों से ना साथ वजह उट मॉट्च फराब होता है और लाइट है जिल पूशन चली है और अब चलते हैं आपने कीचन म हो रहा है किचन में गौरी के रिए दलिया बन रहा है और आग जली हुए बाहर बहुत ज्यादा ठंड है अभी हमने न चाय बनाई है तो इसमें आप दो जो खिर कर लेते हैं यह उबाल दिया है और अब बनाएंगे चाय और यहां पर जली है आग और यहां पर बैठे हुए आपकर के पापजी अपनी गोरी के लिए दलिया जीआ देली हुए जी कैसा लगदा है आग के पास बैठे हुए बहुत अच्छा है महँ आट रहा है लाइटर तो पता नियाओने की नहीं है आई जय आवरी निया ना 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 फूरी निया पार में यह वाँ में आए भाँ करने के लिए क्योंकि अभी पूजा भी करनी है तो उसनान तो सुबह सुबह ही करना पड़ता है कि आम देख रहे थे कि काउशेड में काम कर लेते हैं उतने को लाइट आजाएगे ना तो गीजर आन करेंगे पर नहीं आई और टाइम जो है आठ बजने लग चुके हैं तो इ इंतजार किया लाइट का और यह है चार्जिंग वाला बल्लव और लाइट आई नहीं पता नहीं आईगी और वेने रख दिया है पतिला चुले पर पानी गर्म करने और उपर से लगा लिया उसको कर दिया है पीछे क्योंकि इसमें एक-दो वाला आ गया है और पानी गर्म पूजा करने के तो पानी चूट दीए हमेन गर्म करने के लिए और बाहर लगए जूप यह दूपना साथ थोड़ी देर के लिए और इस तरफ देखो किस तरफ के बादल बादल लगे हुए पूरे और इस तरफ आसमान थोड़ा साफ हो गया और अच्छा है साफ हो जाना यह क्योंकि दो तिन दिनों से ना बारिस हो रही है और आज मौसम साफ हो जाए तब ठीक है पर लाइट का उना बहुत ज़रूर है क्योंकि आज मुझे ना कपड़े की दुलाई करनी है और कहां जाए तरफ से सूरज जी निकल चुकी दूप तो लगी है चलो देखते हैं साम तक कैसा मौसम रहेगा और लेंटर ना पूरे साफ हो गए इतनी बारिस हो या चुबाना छोटी-छोटी सी गोड़े भी लग रहे थे जब हम काउचेद में काम कर रहे तब और यह है इस तरफ लेवर और यहां पे लगा हुआ है काम तो यहां पे ना पिल्लर गहरा देए इसके बाद फिर दीवारे लगेगी इस तरफ मौसम कुछ इस तरह का है और साइड मौसम साफ हो जाए हो सकता है सुबस न बहुत तेज बारिस लगी उए थी और पूरी रात भी लगी वी थी बारिस अच्छा है आगर मौसम साफ हो जाए और आद हमारी गवसाला में आ पदानीन का घरों में रहना सुब होता क्या सुब होता ने बताना मुझे अगर किसी को पता होगा तो तो बाहर का मौसम तो ने आपके साथ शेयर कर दिया है अब चलते हैं अपने कीचन में और कीचन में मुझे धेर सारा काम करना है अधी रोती सब्जी भी बनानी है और प देख लेति हम चुले पास आगशेखने के लिए एक इस तरफ और एक इस तरफ सुना सुना लगजाता आख चिकी भीन और काफी टाइम हो गया मताको तो एक सालोने वाला आ है माई में माई माई चलोगा ना माई जाएगम आपको एक साल प्था बनितने मिन्ने वा गवी वी कर लेते हैं रोटी सबजी का कुछ फिर देखते हैं अगर लाइटा जाई ना तो आज बहुत जादा कपड़े दोने करें काफी दिन एक अफ्ते से मैं कपड़े की दुलाई नी कर रही हूं सिर्फ वही दोती हूं एक सोट अपना और एक इनका जो अमर्यूज करते हैं उनको मैं ऐसे आथम से दो देती थी तो सोचागी आठ दस दिन के बाद फिर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ों देना उनकी दुला